बिसमिल्लायराहमानीरहीम, अससलाम वालेकुम दोस्तों, पिछले लेक्चर में हमने escape sequences की details आप से शेयर की थी, आज के लेक्चर में हम comments को detail में पढ़ेंगे, तो dear friends, comments से क्या मुराद है, ये किस तरह से काम करते हैं, इसको समझने के लिए हमें एक example का साहरा लेना होगा, दो समझ दें कि आप एक programmer है, और आप पांच महीने पहले कोई software बनाया था C language में, और बनाकर एक company को sale कर दिया, अब पांच महीने बाद, उस company के पास, उस software में कोई error generate होता है, तो company आप से contact करेगी, तो कि आपने वो software बनाया था, और आप से कहेगी, कि software को देखें, और error को ठी करें, लेकिन क्योंकि आप तो, उस software को बनाने के बाद, कई और software बना चुके होंगे, अलग-अलग companies के लिए, तो आपके लिए, यह याद रखना मुश्किल है, कि पुराने वाने software में, कौन सी line, क्या काम perform कर रही थी, इसलिए, किसी भी programmer के लिए, अपने यह software में, error को कुछ words लिख दें, जो कि उस statement को explain करें, कि statement क्या functionality perform कर रही है, क्या काम कर रही है, जिसके जरिए, सालों बाद भी, अगर हम अपने code को देखेंगे, तो उसे समझना हमारे लिए, नहायत ही असान होगी, और इसके लिए, c language आपको जो element पराम करती है, वो कहलाता है, comments, or difference, य लाइक, notes in the code, यानि, आप c language के इलावा, notes के तोर पर अपनी language में, आप program में कुछ लिखना चाहते हैं, तो वो comment कह लाइक, इसके जरिए, आम तोर पर code की logic को explain किया जाता है, बाद में, जब आप अपने program को देखेंगे, तो उसको easily understand कर सकें, वो दोस्तों ना सिर्व आप, बलकि अगर कोई और developer, कोई दूसरा programmer, आपके program को देखेगा, तो comments की बदौलत, उनके लिए भी program को read करना और समझना दोनों असान हो जाएगा, इसलिए दोस्तों, we can say that the comments increases the readability and understandability of the source code, यानि आपके program को आप बाद में, कितनी आसानी से read कर सकते हैं, कितनी आजानी से समझ सकते हैं, इसके लिए comments जो हैं, वो बहुत ही helpful होते हैं, लेकिन दोस्तो, comments को आप अपने program में किस तरह से use कर सकते हैं, आईए देखे, तो comments को आप दो तरह से अपने program में use कर सकते हैं, यह यह कहलें, कि comments दो तरह के होते हैं, single line comment, यानि अगर आप एक ही line में comment यूज करना चाहते हैं, तो आप double backslash का इस्तमाल करेंगे, और दो बार backslash type करने के बार, आप जो भी कुछ लिखेंगे, वो C language में as a comment consider किया जाएगा, यानि दोस्तो आप इस example में भी देख सकते हैं, यह कहलाता है, single line comment, क्योंकि आप अपनी statement के हर एक statement के सामने लिखते हैं, और इसक आपका compiler उसको as a comment consider करेगा, इसके बाद जो comment की दूसरी type है, वो multiline comment, उसको multiline comment को लिखने का तरीका यह है, पहले तो यह समझ दे के multiline comment क्या होता है, जब कभी भी आप एक से ज़्यादा lines को comment बनाना चाहते हैं, तो फिर आप backslash और hysteric का इस्तमाल करेंगे, और उसके जितनी भी lines लिखेंगे, उसको आपका compiler as a comment consider करेगा, फिर दोस्तों जब आप दमाम lines लिख चुकेंगे, आपना comment complete करेंगे, तो फिर आप पहले hysteric और उसके बाद आखिर में backslash लिखेंगे, इसके बाद आप जो भी कुछ लिखेंगे, उसको आपका compiler comment consider नहीं करेगा, क्य लेकिन जब आप hysteric और backslash लिख देंगे, आखिर में comment को पुरा लिख देंगे, उसके बाद जब आप backslash लिख लगाएंगे, तो फिर आपका compiler समझ जाएगा, कि यहां से comment जो है, वो मुकमल हो चुका है, इसके बाद जो भी code होगा, उसको मुझे execute करना है, तो दोस्तों और ignore करने के बाद जो next line होगी, यानि आपका comment complete हो चुका होगा, उसके बाद जो lines होगी, उनको execute करेगा, यहां भी दोस्तों आप देखें, तो यह जो आपको तमाम lines रज़र आ रही है, इनको आपका compiler execute नहीं करेगा, बलके इस curly braces के बाद, इस comment को ignore करने के बाद, यहां पर प्रोग्रामिकली आप अपने प्रोग्राम में किस करहां से, सॉरी, प्रैक्टिकली आप अपने प्रोग्राम में किस करहां से comment को यूज कर सकते हैं, जोस्तों यहां पर यह एक program है, जिसमें हम जूजर से 3 marks input लेंगे, और input लेने के बाद, उन marks का sum जो है, वो calculate करके इसको print करें, तो difference, अगर मैं इसको comments के साथ लिखना चाहूं, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने multiline comment का इस्तमाल किया है, जहां पर यह बता रहा है कि यह जो आपका program है, यह क्या काम करता है, यहां पर मैंने लिख दिया, this program takes 3 numbers as an input and calculate the sum of these numbers, और इस multiline comment को लिखने के कि आप अपने program को शुरू करने से पहले उसको define करना चाहते हैं, ताकि जो पहनने वाला है, उसको असानी हो कि यह जो program है, यह काम क्या कर रहा है, यह overall इसकी working क्या है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों, अगर आप हर एक statement के आगे भी बताना चाहते हैं, कि कि इस statement क्या काम कर रही है, तो इसके लिए आप single line comment को use करेंगे, मिसार के तौर पर दोस्तों, यहाँ पर आप बताना चाहरे हैं, कि मैं जो हूँ, वो user से तीन marks जो है, वो enter कर रहा हूं, तो आप इस statement के आगे double backslash जाला, और इसके आगे लिग दिया user enter marks, इसके बाद यहा क्या हो रहा है, वो क्या हो रही है, कि जितने भी marks आपने input दिया है, यहां पर उसका हम calculate कर रहे हैं, और दोस्तों, यहां पर आप देखें, तो इस statement से आपको समझ नहीं आएगा, कि यह हो क्या रहा है, यहां तो इस पर संदी लिखा है, और variable का name लिखा है, लिगे जब जाएगा, कि यह जो statement है, यह print करेगी, इस sum को जो कि इसको यहां से हासिल हुआ हो, तो इस तरह से comments के जरीए, आपके प्रोग्राम की readability, यानि उसको पढ़ने की सलायत, और उसको समझने की सलायत, जो है, वो increase हो जाती है, वो बढ़ जाती है, ना सिर्फ आप के लिए, बैलकि अगर कोई दूसरा भी programmer है, वो अगर आपके प्रोग्राम को देख रहा है, तो उसको भी एक एक चीज बहुत अच्छे से समझ आ है, तो इस तरह की प्रैक्टिस को जरूर अपने साथ रखें, जिसे आपके साथ साथ आपके टीचर भी अगर आपका प्रोग्राम देखेंगे, तो उनके लिए भी समझना आसान होगा, दोस्तों, यहां पर इस लेक्ट्चर का एक ताम हुआ, जिसमें हमने सीखा की कॉमें होते क्या है, इनकी जरूरत क्यों पड़ती है, यह काम किस तरह से करते हैं, और आप अपने प्रोग्राम में इसको किस तरह से यूज कर सकते हैं, जहां तक दोस्तों, हमारे इस चप्टर का भी इसकताम हुआ, जिसका नाम था, इन्पुट एंड आउट्विट स्टेटमें अग्रे लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे एक निया चप्टर जिसका नाम है चप्टर नुम्बर 6, तब तक के लिए, लाह आफिस,